नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पर जो है आपके लिए बेहद ख़ास, क्योंकि आज के समय में लगभग सभी व्यक्ति इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। जिनके पास भी स्मार्टफोन है वो इंटरनेट का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। ऐसे में यह ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है कि आप असुरक्षित साइट्स के माध्यम से कहीं ठगी का शिकार न हो जाएं। तो आइए हम जानते हैं कि आप कैसे एक Secure website पर विजिट करेंगे। यानी आप अगर कोई भी website खोलते हैं तो आपको उस website के सिक्योर या unsecure होने की जानकारी पहले ही होनी चाहिए। तो आजकल आप देखते होंगे त्योहारों का मौसम है और एक दूसरे को बधाई देने के लिए कुछ लोग मैसेजेस भी करते हैं और उस मैसेजेस में आप देखेंगे कि कुछ इस तरह का रहता है कि नीचे टैप कीजिए और देखिए कमाल, या इस तरह से मैसेज रहता है जिसके नीचे एक लिंक होता है। तो मैं आपको बता दूं कि वो जो लिंक होता है ना वो unsecure है, और वो unsecure है या नहीं है इसकी जांच हम कैसे करेंगे। तो आप देखेंगे कि जो सर्च बार होता है सबसे ऊपर, उसमें जब आप कोई चीज़ सर्च करते हैं तो बगल में देखिएगा एक ताला का निशान बनता है। यानी अगर ताला का निशान है तो समझिए कि वो साइट सिक्योर है। आप गौर से देखेंगे, जब आप उस ताला पे सर्च करेंगे, टच करेंगे तो आप देखेंगे कि लिखा रहता है कि कनेक्शन इज सिक्योर। और वहीं दूसरी तरफ और अगर आप unsecure किसी साइट पे आप जाते हैं, जैसे मैं एक रैंडमली टाइप करता हूँ तो आप देखेंगे कि उसके बगल में लिखा हुआ है कि your connection is to this site is not secure. और एक चीज़ ध्यान से देखिए, you should not enter your sensitive information on this site, for example password और credit cards, because it could be stolen by attackers. तो मैंने तो एक एग्जांपल दिया है, इसके अलावा मैं आपको बताता हूँ कि व्हाट्सएप पर भी बहुत तरह के मैसेजेस आते रहते हैं। अगर उन मैसेजेस को फॉलो किया जाए तो भी आप ठगी के शिकार हो सकते हैं। आप इस, इसलिए आप ध्यान दें कि ऐसे किसी भी unsecure साइट पे या अनजाने साइट पे जाने से बचें और कोशिश यह रहनी चाहिए कि आप वैसे लिंक पर टच ही ना करें, क्योंकि अगर ऐसे लिंक पर आप टच करते हैं, आगे की तरफ प्रोसेस में जाते हैं तो आप बुरी तरीके से ठगी के शिकार हो सकते हैं। इसलिए मेरा आप लोगों से निवेदन है कि कोई भी साइट अगर आप ओपन करते हैं तो साइट के बगल में एक आइकन बनता है जो कि अभी आप देख रहे हैं। अगर इस तरह का आइकन बनता है तो समझिए कि वो साइट unsecure है, और अगर आपको ज़बरदस्ती उस साइट पे काम करना ही है तो कोशिश करें कि उसमें आप अपने व्यक्तिगत जानकारी साझा ना करें। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों ने जाना कि कोई भी साइट सिक्योर है या नहीं, ये हम कैसे जानेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।